दोस्तों, पनीर की ग्रेवी आपने अलग अलग तरीक़ों से खाई होगी, लेकिन ऐसी पनीर की ग्रेवी आपने पहले कभी नहीं खाई होगी, जो कि हमने यहाँ पे सोया और पनीर डाल के बनाया है। हम ये ग्रेवी बहुत अलग तरीके से बनाएंगे, आप इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। Firdaus s kitchen में आपका स्वागत है। तो हम शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे गर्म पानी लिया हुआ है एक कटोरे में और इसमें हम सोया बड़ी डालेंगे। इसमें हम आधा टेबल स्पून नमक डालेंगे और आधा टेबल स्पून हल्दी डालेंगे। इसे मिक्स करेंगे। इसमें हम आधा टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इसमें काश्मीरी मिर्च भी डालेंगे हम कलर लाने के लिए। फ्लेम पे हम कढ़ाई रखेंगे। इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और पनीर को थोड़ा मोटा मोटा काटेंगे। और अब हम पनीर को फ्राई करेंगे। आप सोच रहे होंगे कि हमने पनीर को क्यों फ्राई की, इससे टेस्ट बढ़ता है। मीडियम फ्लेम पे हमें पनीर को फ्राई करना है। आप देख सकते हैं पनीर हमारी फ्राई हो चुकी है और इसी गर्म पानी में हम पनीर को भी डालेंगे। इससे हमारे पनीर और भी बड़े हो जाएंगे और सॉफ्ट होंगे। इसमें हम ऑयल थोड़ा और डालेंगे। कटी हुई प्याज बारीक इसमें फ्राई करेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन तक करना है। और हमने यहाँ पे एक टमाटर लिया है और थोड़ी सी लहसुन ली है और इसमें अदरक भी थोड़ा सा लिया हुआ है। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे हम, और इसे पीस देंगे हम मिक्सी में। आप देख सकते हैं हमने पीस लिया हुआ है। हमारी प्याज भी ब्राउन हो चुकी है। इसे हम निकालेंगे अलग और फैला के रखेंगे। हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, अब इसमें डालेंगे ऑयल में और पीसे हुए टमाटर और लहसुन अदरक इसमें मिला देंगे। चम्मच की मदद से इसे मिक्स करेंगे। इसमें हम अब नमक डालेंगे। नमक डालने से टेस्ट बढ़ता है।
इसमें डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर और इसे मीडियम फ्लेम पे दस मिनट के लिए हम पकाएंगे। आप देख सकते हैं दस मिनट हो चुके हैं। सौ ग्राम हमने यहाँ पे दही ली हुई है और एक टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे, आधा टेबल स्पून गरम मसाला पिसा हुआ डालेंगे। इसे मिलाएंगे अच्छे से हम। इसको भी डालेंगे इसमें। इससे टेस्ट बढ़ता है, बहुत ज़्यादा बढ़ता है। दोस्तों, जब आप पकाएंगे ना, आपका किचन खुशबू से महकता रहेगा। इसे हम मीडियम फ्लेम पे तीन मिनट के लिए पकाएंगे। हमारी जो ब्राउन की हुई प्याज है उसको हम पीसेंगे और इसमें हम कुछ भीगे बादाम और मूंगफली के दाने भी डाले हैं। इसको भी हम पीस लेंगे और इसको भी डालेंगे इसमें। दोस्तों, जब आप पकाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा खुशबू आती है इसमें। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे हम और इसमें हम अब सोया बड़ी डालेंगे और इसका पानी निकाल लेंगे पूरी तरीके से। इसमें पनीर भी साथ में डाल देंगे हम और अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हम लास्ट में Keora Water डालेंगे थोड़ा सा। इसमें फ्रेश कटी हुई हरी मिर्च भी डालेंगे हम। इसमें हम गर्म पानी डालेंगे थोड़ा सा। और इसमें कटी हुई हरी धनिया भी फ्रेश डालेंगे। आप देख सकते हैं सोया बड़ी और पनीर की सब्ज़ी पूरी तरीके से बनके तैयार हो गई है। आप अपनी फैमिली के साथ बैठ के सर्व करें। यूट्यूब चैनल Firdaus s kitchen में आखिर तक जुड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद।